COVID-19 वैश्विक महामारी के संकर्मण की चेन को तोड़ने के लिए सरकार लागडाउन का सहारा लिया है वही कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी चालाकी से लागडाउन में पलिता लगाने से बाद नहीं आ रहे हैं आपको बताते हैं तिवारीपूर थाना छेत में महामाद इसलाम, पुत्र मति उल्ला खुरैशी, जाफरावादार थाना तिवारीपूर निवासी मीट की दुकान चलाते हैं इन्होंने लागडाउन में भी मीट की दुकान चलाने के लिए फर्जी इपास का जुगाड कर लिया मामला तब परकाश में आया जब तिवारीपूर थाना परबारी, सत्य परकाश सिंग और उनकी टीम द्वारा वाहनों की चेकिंग की जा रही थी तभी मुहमद इसलाम भी अपने इपास लिए मिल गए पुलिस को ये पता था कि दिला परशासन के दुआरा मीट की दुकान खोलने के लिए इपास जारी नहीं किया गया है जब पुलिस ने इपास की गहनता से जाच की तो पता चला कि इपास फर्जी है मीट की दुकान चलाने के लिए मुहमद इसलाम ने फर्जी इपास बनवाया था जब पुलिस दौरा पकड़ाई से पूछ ताच की गई तो मुहमद इसलाम ने बताया कि उसने फर्जी इपास अनस पुत्र इबराहीम बेनीगन ठाना कोतवाली से बनवाया था हरकत में आई तिवारीपूर पुलिस ने अनस को गिरिस्तार किया और पूछ ताच में बताया कि पैसे की लालत में वो फर्जी इपास बना रहा था आरोपित के अनुसार अब तक उसने तीन लोगों के फर्जी इपास बना कर दिये हैं उसके लैपटाप में चार लोगों के इपास और मिले हैं फिलहाल पुलिस जाच कर रही है कि अब तक कितने लोगों का फर्जी इपास बनाया गया है इस बड़ी काम्याबी में थाना परभारी सत्य परकाश सिंग, उपने रिच्छक धर्मेंद कुमार वर्मा, सहिज उनकी टीम ने एहम भूमिका निभाई है इस संबन में गोरकपूर नीउस से बात करते हुए सीयो कोतवाली बीपी सिंग ने कहा इस बड़ी के दुकान चलाने के लिए इसमें पास जारी किया था इक अनस नाम का आजमी एक हजार रुपाई लेकर के अपने लाजटाप से और इस्लाम नाम का व्यर्टी जो जाफरा बजार का है वो दुकान चला रहा था उनको पकला गया है, जेल बेड़ा गया है और भी पास बने हुए थे जो उनके लैपटाप में है उनका वीचे नहीं किया गया है कि रफ्तारी की जाएगा। अब यह अवियोग पंजीखित किया गया है और सभी पास की चेकिंग चल रही है जो भी पास अवैद तरीके से ले करके बनवा करके काम कर रहा है उनके खिलाप अवियोग पंजीखित कर कारवाई की जाएगा।